बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा के तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए ये समय बहुत ही संदेहपूर्ण एवं कन्फ्यूजन से भरा हुआ है, ठीक है। और इसका मुख्यतः पांच कारण है जो कि आप थंबनेल पर पढ़ चुके होंगे, और इसमें से भी देखिएगा ना तो दो प्रमुख कारण है। कौन कौन से, कि जो टी आर ई थ्री का रिजल्ट को लेकर जो कन्फ्यूजन्स बना हुआ है उसको लेकर, और दूसरा जो है टी आर ई फोर का आखिर में vacancy कब आएंगी और आएगी भी कि नहीं आएगी, इसके बारे में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे कन्फ्यूजन्स चल रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में यही हम बिंदुओं पर जो आपको बताएं, इन सारे बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, जिसमें बाकी कन्फ्यूजन्स भी दूर हो जाएंगे कि आखिर में अभी आपको क्या पढ़ने चाहिए और अभी आप लोगों को किस तरीके से अपने दिमागी संतुलन को सही रखना चाहिए। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि टी आर ई थ्री का रिजल्ट का क्या अपडेट्स है। टी आर ई थ्री का जो रिजल्ट है ऑलरेडी ये अंतिम पड़ाव पर चल रहे हैं और जिसका मतलब इस रिजल्ट का बहुत सारे लोगों को बेसब्री से यहाँ पे इंतज़ार है। अब देखिए जो रिजल्ट यहाँ पे जारी होने वाले हैं इसमें भी तीन कैटेगरीज के लोग यहाँ पे शामिल हैं। पहली कैटेगरी के लोग वैसे लोग हैं जो सेफ स्कोर गेन कर चुके हैं। सेफ स्कोर कहने का मतलब है जिनका नंबर अस्सी प्रतिशत से ऊपर आ रहा है। दूसरे नंबर में वैसे लोग आते हैं जो कट ऑफ के आसपास में वहाँ पे भटक रहे हैं। कट ऑफ कहने से हमारा मतलब है कि जिनका भी यहाँ पे सत्तर से पचहत्तर के बीच में नंबर आ रहे हैं वैसे कैंडिडेट को हम यहाँ पे कट ऑफ के दायरे में रख रहे हैं। तो वहाँ पे उनमें बहुत सारा कन्फ्यूजन्स बने हुए हैं। और फिर एक और तीसरा कैटेगरीज में वैसे लोग आते हैं कि जिनके थोड़ा सा नंबर कम, यानी कि पैंसठ प्रतिशत से भी नंबर उनके कम आ रहे हैं, तो उनको हम थोड़ा सा कम नंबर में कैटेगरीज में डिवाइड किए हुए हैं। तो सबसे ज़्यादा जो बेचैनी है यही दो लोगों में, जो कट ऑफ के आसपास में है या जिनका बहुत ज़्यादा कम नंबर है, ये दोनों लोग परेशान हैं, ठीक है। तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। टी आर ई थ्री का जो रिजल्ट है इस महीने के लास्ट से या अगले महीने आने की प्रबल संभावना है, यानी कि नवंबर के मिड में या अक्टूबर के लास्ट लास्ट तक आपका जो है ये रिजल्ट यहाँ पे घोषित कर दिया जाएगा। अब आपको लग रहा होगा कि आखिर में इस समय को हम कैसे हैंडल करें, ठीक है। और इसी के वजह से यहाँ पे जो टी आर ई फोर का जो एग्ज़ाम्स होने वाला है इसमें भी आपको देरी देखने को मिल सकता है, ठीक है। और हम टी आर ई फोर के बारे में कुछ अगर के हम आपको बताना चाहें तो टी आर ई फोर का मेरे अनुसार लग रहा है कि जो आपकी परीक्षाएं होंगी वो मार्च और अप्रैल में होने की संभावना है। जो इसका नोटिफिकेशन है हो सकता है नवंबर लास्ट से या दिसंबर में देखने को मिल सकते हैं। अब वैसे अभ्यर्थी क्या करे जिनका नंबर्स कम है और जिनका मतलब थोड़ा संभावना कम लग रही है कि उनका यहाँ पे इसमें नौकरी हो पाए, ठीक है। तो इसको हम अलग-अलग बिंदुओं पर हम आपको चर्चा बनाएंगे।
दो तरीका से। पहली बात कि जो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे बिहार में यहाँ पे शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, एक वैसे कैंडिडेट होंगे और दूसरा वैसे कैंडिडेट होंगे जो सारे जनरल कंपटीशन के तैयारी करते होंगे, वो उसमें काउंट होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम वैसे कैंडिडेट के बारे में बातें करेंगे कि जो सिर्फ और सिर्फ बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं, तो वैसे लोगों को अपना टारगेट के अनुसार टी आर ई फोर का एग्ज़ाम का तैयारी करने चाहिए, क्योंकि आने वाले चार से पाँच महीने में टी आर ई फोर का होना आपका तय है। और इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, एन सी ई आर टी खास करके जो बुक्स है उस पर आपको बहुत ही बेहतरीन तरीका से पकड़ बनाना चाहिए और अभी से ही थोड़ा-थोड़ा करके एक-एक सब्जेक्ट करके आपको एन सी ई आर टी को पढ़ना चाहिए। अगर कि आपको एन सी ई आर टी पढ़ने में थोड़ा सा प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो हम आपके लिए बीपीएससी का सिलेक्शन किट लेकर आ गए हैं, जो कि आपका एस एच क्लासेस के मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलेंगे। जो भी N C E R T books हैं उसका सारा मैंने Notes वहाँ पर रेडी कर दिए हैं, तो जाकर वहाँ से और भी डिटेल्स जान सकते हैं। और साथ ही साथ जो स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं डिटेल्स, आप इसको वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। इसका जो रेगुलर प्राइस होते हैं फाइव डबल नाइन रहते हैं, लेकिन अगर कि आप आज इसको परचेज करते हैं एप्लीकेशन से जाकर तो आपको इस पर थर्टी प्रतिशत का यहाँ पर डिस्काउंट देखने को मिलेगा। डिस्काउंट लेने के लिए आपको क्या करना होगा, अभी स्क्रीन पर आपको एक कूपन कोड नज़र आ रहा होगा दशहरा थर्टी फाइव। तो एप्लीकेशन पर परचेज करते समय दशहरा थर्टी फाइव ये कूपन कोड आप लोग इस्तेमाल कीजिएगा तो आपको यहाँ पे थर्टी फाइव परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। अब हम दूसरे ऐसे अभ्यर्थी के बारे में बात करते हैं कि जो कि सारे जनरल कंपटीशन की तैयारी करते हैं, तो उन लोगों के लिए हम डायरेक्ट यही बात बोलना चाहेंगे कि आने वाले छः महीनों के अंतर्गत में अभी बहुत सारे परीक्षाएं होने वाली हैं, जैसे कि बिहार एसएससी हो गए, रेलवे एनटीपीसी हो गए, एएलपी टेक्नीशियंस हो गए, जेई हो गए, और आने वाला है अभी बिहार में और बिहार एसएससी का सीजीएल एग्जाम, बिहार एसए एग्जाम या बिहार का जो अभी बीपीएससी का सेवनटीन्थ बीपीएससी का एग्जाम चल रहे हैं, ये सारे एग्जाम। तो I hope कि मैं इतना आशा करता हूँ कि जो जनरल कंपटीशन के लोग तैयारी कर रहे होंगे, जो जो मैंने एग्जाम्स बताएं उसमें मैक्सिमम लोग वहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए होंगे। तो ये सारी परीक्षाएँ आने वाले छः महीना के अंतर्गत में संभावित है, होने का मतलब प्रबल संभावनाएँ हैं। तो आप किसी भी एक परीक्षा को अच्छे से डेडिकेशन के साथ में तैयारी कर लीजिए, क्या पता जब तक टी आर ई फोर आए तब तक आप लोग का इसमें सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, बल्कि अपना जो लक्ष्य है उसके प्रति आपको अच्छे से उस पर काम करना है, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग हमेशा से पॉजिटिव रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में।